नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आपको बताते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मेरे चैनल के बहुत सारे छात्रों ने यूजीसी नेट और जेआरएफ का एग्ज़ाम क्लियर किया है। सबसे पहले आप सबको मेरी ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। इस वीडियो का उद्देश्य आपकी सफलता का श्रेय लेना ज़रा भी नहीं है। मैं तो थोड़ा बहुत वीडियो इसमें अपलोड किया हूँ, लेकिन आप लोग अपनी मेहनत से ही सफल हुए हैं। लेकिन जब मैंने अपने चैनल के छात्रों से बात किया, संवाद स्थापित किया टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, तो अधिकांश लोगों का एक ओपिनियन था जो मैं आप लोगों के समक्ष रखने का प्रयास करूंगा, जो कि मैं आपको हमेशा बोलते रहता हूं कि टेक्स्ट बुक हमेशा पढ़िए। हिंदी साहित्य में आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो टेक्स्ट बुक आपको ज़रूर पढ़ना ज़रूर पढ़ना चाहिए। और मेरे छात्रों का भी यही ओपिनियन है, यही राय है। मैं तो प्राय आपको बोलते आया हूँ। और दूसरी बात, मेरे चैनल में सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है। कोई मैं आपको कोई ट्रिक बता दूँ कि दस दिन में आपको तैयारी करवा दूँ, तीस दिन में तैयारी करवा दूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा सिर्फ मैंने अपनी अपनी पढ़ाई के दौरान जो मैंने अनुभव हासिल किया या मेरे छात्रों के संवाद के माध्यम से जो मैंने सीखा है, उनसे जो अनुभव हासिल किया, वही आप लोगों तक पहुंचाने का मेरा विनम्र प्रयास है। तो पुनः मैं कहना चाहूँगा कि आप सबको बहुत बहुत बधाई और मेरी हार्दिक शुभकामनाएँ। और इसकी आपकी सफलता का पूरा श्रेय आपकी मेहनत और आपके परिश्रम को ही जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का जो मेरा लेक्चर है वह है, क्या हमको टेक्स्ट बुक पढ़ना चाहिए। हिंदी साहित्य का टेक्स्ट बुक क्या हमको पढ़ना चाहिए पूरी तरह से, चाहे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हों या फिर यूजीसी नेट और जेआरएफ का तैयारी कर रहे हों। तो मेरा तो हमेशा से यही ओपिनियन रहा है, यही राय रहा है कि निश्चित रूप से आप लोगों को टेक्स्ट बुक को पढ़ना चाहिए। और ये टाइम कंज्यूमिंग होता है, इसमें समय लगता है, ज़रूर इसमें समय लगता है। लेकिन आप लोगों ने महसूस किया होगा, यदि आप ग्रेजुएशन से ही पढ़ाई चालू कर देते हैं टेक्स्ट बुक की, ग्रेजुएशन में जो भी आपके लगे हुए हैं, है ना, first year, second year, final year में तीन साल में बहुत सारे साहित्य से आप परिचित हो चुके रहते हैं। उसके पहले भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक जो हिंदी ऑप्शनल लिए होंगे, हिंदी विशिष्ट, स्पेशल हिंदी, वो लोग भी हिंदी साहित्य की बहुत सारी रचनाओं से परिचित हो चुके रहते हैं। <clears throat> अब ऐसा अचानक नहीं है कि आप यूजीसी नेट और जेआरएफ की तैयारी शुरू कर रहे हैं तभी टेक्स्ट बुक आपके जीवन में आ रहे हैं, या फिर आप संघ लोक सेवा यूपीएससी या फिर स्टेट पीसीएस में आप हिंदी साहित्य लेकर तैयारी कर रहे हैं तभी टेक्स्ट बुक आपके जीवन में आ रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। वास्तव में छात्र क्या करते हैं, ग्रेजुएशन वगैरह की तैयारी करते हैं, पीजी की तैयारी करते हैं, तो वह गाइड वगैरह का सहारा लेते हैं। गाइड से जो प्रश्न बार बार रिपीट हो रहे हैं उन्हीं को याद कर लेते हैं, तैयारी कर लेते हैं उसकी, और परीक्षा में लिख कर आ जाते हैं। तो ऐसे छात्रों को ज़रूर तकलीफ होगी।
लेकिन हिंदी साहित्य के क्षेत्र में यदि आप आ रहे हैं तो सबसे पहली बात तो यह है कि आप में हिंदी साहित्य के प्रति रुचि होनी चाहिए, आप में हिंदी साहित्य के प्रति प्रेम होना चाहिए, अनुराग होना चाहिए, तभी इस क्षेत्र में आइए। नहीं तो आपका यह आपके मन में संवेदना होनी चाहिए, साहित्य के प्रति प्रेम होना चाहिए, तभी इस क्षेत्र में आइए, नहीं तो यह फील्ड आपके लिए बेकार है पूरी तरह से। तो चलिए आज हम देखते हैं कि टेक्स्ट बुक को पढ़ने से क्या फ़ायदा होता है। अब टेक्स्ट बुक क्या होता है, जैसे गोदान लगा हुआ है आपके सिलेबस में तो गोदान को पूरा पढ़िए, मैलांचल को पूरा पढ़िए, कामायनी है या फिर जो भी रचनाएं हैं, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त या जो भी निबंध वगैरह हैं, इसको पूरा पढ़िए। तो इससे क्या क्या फ़ायदा होगा मैं आपको बता देता हूँ पॉइंट वाइज। सबसे पहला फ़ायदा तो यह होता है कि जो लेखक हैं या कवि हैं उनके जीवन परिचय से आप परिचित हो जाते हैं। पहली बात तो यह हो गई जीवन परिचय से संबंधित जो प्रश्न आते हैं कि उनकी जन्म कब हुई, मृत्यु क्या हुआ, इनका उपनाम क्या है, और भी उनके जीवन से जुड़ी हुई बहुत सारी बातें हैं, उनसे आप परिचित हो जाते हैं। पहली बात तो यह है। दूसरी दूसरा फायदा क्या है, आप उनकी अन्य रचनाओं से परिचित हो जाते हैं। जैसे मुंशी प्रेमचंद ने आलोचना के क्षेत्र में कोई योगदान दिया है, निबंध के क्षेत्र में कोई योगदान दिया है, कोई नाटक यदि लिखा है या कोई उपन्यास और कहानी जितनी भी है, उन सभी रचनाओं से आप परिचित हो जाते हैं। या जैसे जयशंकर प्रसाद जी हैं कि उनके नाटक कौन कौन से हैं, उनके उपन्यास कौन कौन से हैं, उनका साहित्य कौन कौन सा है और ये काव्य वगैरह, उनसे आप परिचित हो जाते हैं। अगली बात जो है वह उनकी दार्शनिक पृष्ठभूमि से आप परिचित हो जाते हैं। जैसे मुंशी प्रेमचंद है तो उनका आदर्शोन्मुखी यथार्थवाद बोला जाता है, उनकी जो फिलासफी, उनका जो दर्शन, जो विचारधारा है, आदर्शोन्मुखी यथार्थवाद। वैसे ही जयशंकर प्रसाद जी हैं तो शैव दर्शन के अंतर्गत प्रत्यभिज्ञा दर्शन का प्रभाव है और महादेवी वर्मा के ऊपर बौद्ध दर्शन का प्रभाव है और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के ऊपर विशिष्टाद्वैतवाद का प्रभाव है, है ना। तो इन सभी चीज़ों से आप उनकी दार्शनिक पृष्ठभूमि से परिचित हो जाते हैं। आपको साहित्यकार के आइडियोलॉजी, उनके आदर्श और उनके दर्शन का परिचय मिल जाता है। अगला फायदा क्या होता है, आजकल परीक्षाओं का जो ट्रेंड है उसमें आपने देखा होगा, खासकर U G C net J R F में पात्रों के संबंध में प्रश्न पूछा जाता है। तो आप जब साहित्य का जो टेक्स्ट बुक जब आप पढ़ते हैं तब आप उसकी विषय वस्तु जो कंटेंट है, चाहे जो भी हो, कविता, कहानी जो भी हो, या उपन्यास हो, नाटक हो, उसकी जो विषय वस्तु है, जो कंटेंट है, उससे आप परिचित हो जाते हैं और उसके पात्रों का आपको पूरी तरह से परिचय हो जाता है, उनके संवादों का परिचय हो जाता है कि आपस में किस तरह संवाद कर रहे हैं। कोई बहुत ही फेमस यदि उनका संवाद है तो वह आपको याद हो जाता है, तो इससे आप परिचित हो जाते हैं। और आजकल U G C net J R F में हमेशा ध्यान दीजिएगा कि पात्रों, पाठ के बीच बीच से प्रश्न आते हैं, पात्रों के संवाद से प्रश्न आते हैं, पात्रों के विषय में प्रश्न आते हैं कि यह किसका पात्र है, यह कब लिखा गया। यह तो आपको याद रखना ही है कि ये जितनी भी प्रसिद्ध रचनाएं हैं उनका प्रकाशन काल क्या है, वो आपको याद रखना है। इसके बाद यूपीएससी का जो ट्रेंड चल रहा है आजकल, या पहले से भी यही है, आजकल तो और ज़्यादा बढ़ गया है, विश्लेषणात्मक प्रश्न आते हैं। तो यदि आप टेक्स्ट बुक को आपने पढ़ा है, गोदान, मैलांचल, इस टाइप के जो भी टेक्स्ट बुक लगे हुए हैं, यदि आपने उनको पढ़ा हुआ है तब आप में विश्लेषण करने की क्षमता जागृत होती है और आप उस रचना, जिस कालखंड में वह रचना की गई है, उस रचना का जो कालखंड है, जो सामाजिक और धार्मिक और राजनीतिक जो परिस्थितियां हैं, ऐतिहासिक जो परिस्थितियां हैं, उनसे पूरी तरह से आप परिचित हो जाते हैं। तब विश्लेषण करने की आपको क्षमता आपके अंदर हो जाती है, क्योंकि साहित्य को समाज का दर्पण कहा जाता है कि किस तरह के कालखंड में किन परिस्थितियों में वह साहित्य लिखा गया, सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक परिस्थितियां किस प्रकार थी, उससे आप पूरी तरह से परिचित परिचित हो जाते हैं और आपके अंदर विश्लेषण करने की क्षमता जागृत हो जाती है। तो यह बहुत बड़ा फायदा है। सबसे बड़ा फायदा तो यह होता है पढ़ने की रुचि जागृत होती है और आपका टाइम पास भी होता है। हिंदी साहित्य के यदि छात्र हैं तो मैं हमेशा यह कहता हूं कि आप बहुत खुशकिस्मत हैं कि भगवान ने आपको हिंदी साहित्य पढ़ने के लिए चुना है, क्योंकि हिंदी साहित्य पढ़ने से आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप कोई फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स पढ़ रहे हैं, कोई बहुत कठिन सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं। आपको पढ़ने में आपकी रुचि जागृत होती है और इससे टाइम पास भी होता है। तो इसे बहुत बड़ा फायदा है ये। अगर आपकी पढ़ने में रुचि है तो बहुत ही बेहतरीन फील्ड है ये। इसके बाद जो अगला फायदा वह यह है, आपका शब्द भंडार बढ़ेगा, वर्ड पावर बढ़ेगा, नए नए शब्दों से आप परिचित होंगे। जो विद्वान लेखक ने जिन शब्दों का प्रयोग किया है उनके अर्थ से परिचित होंगे, उन शब्दों का आप प्रयोग करने में सक्षम हो पाएंगे और आपके अंदर व्याकरण और वर्तनी की शुद्धता आपके अंदर आएगी। मतलब जो स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं, वर्तनीगत अशुद्धियां आप कम करेंगे और व्याकरण को भी आप भली भांति सीखेंगे। व्याकरण के नियम कानून को याद करना बहुत कठिन होता है, लेकिन जो बड़े बड़े महान जो साहित्यकार हुए हैं वो साहित्यकार शुद्ध हिंदी लिखते हैं, तो इससे आपका आपकी व्याकरण और वर्तनी संबंधी अशुद्धियां कम से कम होंगी। और आप लिखने का भी अभ्यास करें। यूपीएससी में तो बहुत ज़्यादा लिखना पड़ता है और यूजीसी नेट जेआरएफ में भी जिस किताब से बार बार जो क्वेश्चन आते हैं, तो उस जैसे गोदान से जो जो प्रश्न आए हुए हैं, मैलांचल से जो जो प्रश्न है, उनको आप नोट कर लीजिए, हेडिंग डाल दीजिए मैलांचल फणीश्वरनाथ रेणु, प्रकाशन काल क्या है, जो जो प्रश्न आए हुए हैं अभी तक उनको आप एक जगह नोट कर लीजिए, तो वो प्रश्न ऑटोमेटिकली आपके तैयार हो जाएंगे। वैसे यूपीएससी में भी आपको करना है कि पर्टिकुलर बुक से कौन कौन से प्रश्न अभी तक आए हैं, तो आप पहले किताब का नाम लिख लीजिए और उसके नीचे उन सारे प्रश्नों को लिख लीजिए, दो हज़ार तेईस में कौन सा आया है, बाईस में कौन सा आया है, इस तरह आप एक उस तरह से आप नोट्स बनाइए, है ना। पहले प्रश्नों को लिख लीजिए एक जगह और इसके बाद क्या होगा, आप में संवेदना का विकास होगा। संवेदना फीलिंग्स एंड इमोशंस का, मतलब जब आप साहित्य को की संवेदना को समझने का प्रयास करेंगे, जो लेखक के जो फीलिंग्स और इमोशंस के जब साधारणीकरण हो जाता है पाठक के साथ, जब पाठक लेखक की भावनाओं को समझने में सक्षम हो जाता है, उसे साधारणीकरण हो जाता है, उसका तादात्म्य स्थापित कर लेता है, तो इससे क्या होता है, उसमें संवेदना जागृत होती है। और यदि आप में संवेदना जागृत होती है तो निश्चित रूप से आप अच्छे शिक्षक बनेंगे, अच्छे प्रशासनिक अधिकारी बनेंगे और आप एक अच्छा इंसान बनेंगे। मतलब जिंदगी के जिस भी क्षेत्र में जाएंगे आपके अंदर मानवीय संवेदना इतनी विकसित हो चुकी रहेगी कि आप एक अच्छा इंसान तो बन ही जाएंगे। तो साहित्य का फायदा यह होता है। आपने देखा होगा हमारे जितने बड़े बड़े महान साहित्यकार हुए हैं, जैसे मुंशी प्रेमचंद है, निश्चित रूप से उनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। निराला जी की भी आर्थिक स्थिति बहुत ही अच्छी नहीं थी, लेकिन इनमें एक स्वाभिमान था, है ना, इनमें एक आत्मबल था, एक संतुष्टि था। तो ऐसा जीवन आप जरूर जिएंगे। इसके बाद मैं बोलूँगा, आजकल निश्चित रूप से आप सारे टेक्स्ट बुक खरीद कर नहीं पढ़ पाएंगे, बहुत महंगे भी होते हैं, कुछ छात्रों की आर्थिक स्थिति भी खराब हो जाती खराब रहती है। तो यदि आप पी डी एफ को पढ़ सकते हैं तो पी डी एफ से पढ़ लीजिए, लेकिन यदि आप खरीद सकते हैं, हिंदी की किताबें ज़्यादा महंगी भी नहीं आती, तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा खरीद कर पढ़ें। और इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो बार बार जो क्वेश्चंस आते रहते हैं या फिर जो कथन वगैरह, इनको आप हाईलाइट कर सकते हैं, है ना, किस साल में आए, या तो पेंसिल से आप या फिर मार्कर पेन से आप हाईलाइट करके जरूर पढ़ें। यदि आप किताब आपकी खुद की है तभी आप ये काम कर पाएंगे, ठीक है ना, या फिर पी डी एफ को भी हाईलाइट करके आप रखें। तो ये आप पढ़, आपकी इच्छा है आप किस में कंफर्टेबल हैं। तो बहुत सारे फैक्टर होते हैं, आप किताब खरीद पा रहे हैं कि नहीं, कि आप खाली या पढ़ना पसंद करते हैं, किताब से पढ़ना पसंद करते हैं कि आप पी डी एफ से पसंद करना पढ़, करते हैं, ये अलग अलग मामला है। तो इसे आप हाईलाइट करके ज़रूर पढ़ें। इसके बाद मैं ये बता चुका हूँ, अलग अलग किताबों से अलग अलग वर्ष जो प्रश्न आए उनको आप एक जगह लिख कर जरूर रख लें, है ना। जैसे महिला अंचल से जो जो प्रश्न आए, कमानी से जो जो प्रश्न आए, परीक्षा आपकी कोई भी हो, मैं जनरल भी मैं बात कर रहा हूँ, ये मेरा सामान्य दृष्टिकोण है। मैं ना तो आपको ये नहीं बता रहा हूँ खाली यूपीएससी के दृष्टिकोण से कैसे पढ़ें या फिर यूजीसी नेट जेआरएफ जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, चाहे आपकी लिखित परीक्षा हो चाहे ऑब्जेक्टिव परीक्षा हो, उस पर्टिकुलर किताब से जो जो प्रश्न आए हुए हैं अभी तक उनको आप एक जगह लिखकर जरूर रखें, ठीक है ना। इससे आपको क्या पता चलेगा कि कौन कौन से इनमें पात्र हैं, प्रकाशन काल क्या है, जो प्रमुख कथन है, जो प्रमुख संवाद इत्यादि हैं, इनको आप वहां पर भी लिख सकते हैं। इससे क्या होगा, आगे आपको फायदा साक्षात्कार में भी मिलेगा। यदि आपने गहराई से अध्ययन किया है तो जिस भी टॉपिक के बारे में आपने पढ़ा हुआ ढंग से, जिस किताब को ढंग से पढ़ा है, तो ये साक्षात्कार में आपकी बहुत ज़्यादा सहायता करते हैं। इसके बाद आपकी भाषा समृद्ध होगी। यदि आपका मतलब शब्दों पर पकड़ अच्छी है, भाषा पर पकड़ अच्छी है, तो आप एक अच्छे वक्ता बनेंगे, अच्छे लेखक बनेंगे, या जो भी आप लिखेंगे वह बहुत ही प्रभावशाली होगा, जो भी आप बोलेंगे बहुत ही प्रभावशाली होगा। तो इससे क्या होगा, आपके एक सशक्त व्यक्तित्व का विकास होगा। अभी हिंदी के भी कोई जाने माने कवि हैं, कई कवि बहुत ही प्रसिद्ध हैं, स्टेज में आपने देखा होगा, बहुत ही विलक्षण वक्ता हैं, हिंदी और अंग्रेजी में भी बहुत सारे विलक्षण वक्ता हैं।
और जो हमारे बड़े बड़े जो लीडर हैं, टॉप लेवल के जो लीडर हैं, इनमें एक चीज़ कॉमन आपने देखी होगी, मतलब जितने भी महान लोग हुए हैं दुनिया में, उनमें एक बात आपने ज़रूर देखी होगी कि उनकी भाषा पर अच्छी पकड़ रहती है। मतलब उनमें जो कम्युनिकेशन जो स्किल होता है, जो संप्रेषण का की जो क्षमता होती है, अपनी भावनाओं को, अपने विचारों को संप्रेषित करने की जो क्षमता होती है, मतलब भले ही कितने भी आप विद्वान हो जाएं, लेकिन यदि भाषा पर आपका अच्छा भाषा पर अगर आपकी अच्छी पकड़ नहीं है, आप कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, अपने विचारों को संवादों और विचारों को दूसरों तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं, या संवाद नहीं कर पा रहे हैं लोगों से अच्छी तरह से, उनके प्रश्नों का जवाब नहीं दे पा रहे हैं, उनसे वार्तालाप नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर सारी चीज़ें व्यर्थ हो जाती है, आप कितने भी विद्वान हो। तो दुनिया में जितने भी महापुरुष हुए हैं, बड़े बड़े नेता हुए हैं, या फिर प्रसिद्ध व्यक्ति हुए हैं, उनमें मतलब जो लीडरशिप क्वालिटी की बात है, उनमें एक बात आप कॉमन पाएंगे कि वो लोग विलक्षण वक्ता रहे हैं, उनमें भाषा उनमें भाषा की बहुत ही अच्छी पकड़ रही हो। अब कोई भी भाषा हो सकती है, भाषा तो भाषा है, हिंदी या फिर अंग्रेजी। इसके बाद क्या होगा, टेक्स्ट बुक जो पढ़ता है, बचपन से जो टेक्स्ट बुक पढ़ा है, जीवन भर जो टेक्स्ट बुक पढ़ा है, वो अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ बड़ा जरूर हासिल करेगा। जिसमें भाषा की विलक्षण क्षमता हो गई, जिसने बहुत सारे साहित्य को बहुत ही गहनता से अध्ययन किया है, तो वह ज़िंदगी में जरूर कुछ ना कुछ बड़ा हासिल करेगा। तो भाषा में यह क्षमता होती है, इस सब्जेक्ट में यह पावर है, चाहे हिंदी साहित्य हो या फिर अंग्रेजी साहित्य हो, मतलब खाली नहीं बैठेगा, या तो स्क्रिप्ट राइटर बन जाएगा, या फिर मीडिया में लिखने को मिल जाएगा, या फिर जो टेलीविज़न है, फिल्मों में, मतलब लिखने के बहुत सारे स्कोप हैं। ट्रांसलेशन का फील्ड भी खुला हुआ है। मैंने यहाँ पर एक वीडियो भी बनाया था कि हिंदी में करियर के क्या क्या ऑप्शंस होते हैं, विकल्प होते हैं, उस वीडियो को भी आप जाकर जरूर देख लें। और इसके बाद होता है एक सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि जो बहुत ज़्यादा पढ़ाकू होता है, जब बहुत ज़्यादा पढ़ता है टेक्स्ट बुक को, तो अंत में या तो वह अच्छा लेखक या अच्छा कवि जरूर बन जाता है। यदि ज़िंदगी में और कुछ ना भी कर पाया तो वह या तो एक बहुत ही अच्छा लेखक बन जाता है, तो या या तो वह बहुत अच्छा कवि बन जाता है। तो अंत में मैं आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि चाहे आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो हिंदी साहित्य के साथ, चाहे आप U G C net J R F की तैयारी कर रहे हो, चाहे फिर आप असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप संघ लोक सेवा आयोग हिंदी ऑप्शनल की तैयारी कर रहे हो, या फिर स्टेट पी सी एस में हिंदी ऑप्शनल की तैयारी कर रहे हो, या फिर नवोदय विद्यालय अथवा केंद्रीय विद्यालय में टी जी टी या पी जी टी की तैयारी कर रहे हो, मतलब जिस भी प्रकार की परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हो, जो टेक्स्ट बुक आपके सिलेबस में लगे हुए हैं उस टेक्स्ट बुक को आप ज़रूर पढ़ें। थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ेगा, लेकिन उससे ज़्यादा वक्त आपने देखा होगा सोशल मीडिया में आप बिता देते हैं। आप इंस्टाग्राम में रील्स देखते होंगे, यूट्यूब देखते होंगे, फेसबुक देखते होंगे, मतलब बहुत सारे मन को डाइवर्ट करने वाली बहुत सारी चीज़ें हैं। यदि आप इन किताबों को पढ़ेंगे तो आप में न केवल भाषाई क्षमता का विकास होगा, बल्कि परीक्षा की स्वाभाविक रूप से तैयारी होगी।
और यह आपके अवचेतन मन में बिल्कुल इम्प्रिंट हो जाता है। जो चीज़ें आप पढ़ते हैं ध्यान से वो आपके अवचेतन मन में हमेशा रहेगा, बार बार आपको दोहराने की भी जरूरत नहीं पड़ती। इसके बाद गाइड वगैरह तो हमको पढ़ना ही पड़ता है, अनसॉल्व्ड पेपर देखना पड़ता है, सॉल्व्ड पेपर अनसॉल्व्ड पेपर वो अलग बात है। लेकिन यदि टेक्स्ट बुक आपने बहुत ही ईमानदारी से पढ़ा हुआ पढ़ा होगा तब निश्चित रूप से आपका आत्मविश्वास अन्य छात्रों से बहुत ज़्यादा अधिक होगा और निश्चित रूप से आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। तो आज का मेरा यह संदेश ही था, मेरा मैसेज यही था। यदि आप लोग मेरी बातों से सहमत होंगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं। और पुनः आप लोगों की सफलता के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। और एक बार मैं बहुत ही विनम्रतापूर्वक कहना चाहूँगा कि आपकी सफलता में मेरी कोई बहुत बड़ी भूमिका नहीं है, सिर्फ जो भी थोड़ा बहुत मुझे आता है वो मैं आप लोगों के साथ साझा करता हूँ। आप लोग इसी तरह परिश्रम करते रहिए, मेहनत करते रहिए और अपने और अपने जो पेरेंट्स हैं, अपने माता पिता हैं, उनके सपनों को इसी तरह साकार करते हुए आगे बढ़ते रहिए। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। साथ ही मेरे इस वीडियो को दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ साझा करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं कि मेरा आज का लेक्चर आप लोगों को कैसा लगा। और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। धन्यवाद।